Hello guys, welcome back your channel technical analysis. Guys आज हम इस video में अच्छे से सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप किसी भी company का quarterly result सबसे पहले देख सकते हैं। गाइस ये हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि किसी भी company का अगर रिजल्ट आता है तो उस टाइम अगर करंट मार्केट में, चालू मार्केट में आता है तो उस टाइम उस शेयर में अच्छा मूवमेंट आता है किसी वन डायरेक्शन में, या तो तेज़ी से शेयर ऊपर भागता है या तेज़ी से गिरावट आती है। लेकिन हमें जब रिजल्ट पता चलता है तब तक ये मोमेंटम ख़त्म भी हो जाती है और सबसे लास्ट में जब लोग निकल जाते हैं प्रॉफिट बुक करके तब हम इसमें एंट्री करते हैं, तो इसके वजह से हमें लॉस हो जाता है। तो हम आज इस video में देख सीखने वाले हैं कि किस तरह से आप सबसे पहले रिजल्ट देख सकते हो किसी भी company का। लेकिन इससे पहले गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। लेकिन गाइस इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी डेट को कौन सी company का रिजल्ट आने वाला है और कितने बजे आने वाला है, वो टाइम भी आपको पता होना चाहिए। ज़्यादातर लोगों के साथ दिक्कतें होती है कि उनको डेट तो पता होता है कि कौन सी डेट को रिजल्ट आते हैं, लेकिन उनको टाइम पता नहीं होता। तो किस तरह से आप टाइम भी चेक कर सकते हो, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी मनी कंट्रोल, जो कि आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाके ईज़िली आप डाउनलोड कर सकते हो। और जैसे ही लॉगिन करोगे अपना फेसबुक या मेल आईडी से तो इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आप लेफ़्ट साइड देखोगे तो तीन डॉट्स तीन एरा दिख रहा है, इन्हीं पे आपको सिंपली क्लिक कर देने का है। जैसे इन पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का दिख जाएगा। यहाँ पर आप नीचे दे, देखोगे लास्ट में चले जाओगे तो यहाँ पर मार्केट वाला सेक्शन है, इसमें वन टू थ्री और फोर, फोर नंबर के पार्ट्स पे लिखा हुआ है अर्निंग, इस पे आपको चले जाने का है। जैसे ही आप अर्निंग्स पे ऊपर क्लिक करोगे तो आपको ये वाला इंटरफेस दिख जाएगा। तो गाइस इस तरह का एक नया पेज खुल के आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे तो ट्रेंडिंग में जिसका रिजल्ट आया है, जैसे आज है सिक्स फरवरी, तो गए काल के दिन अगर एसबीआई का रिजल्ट आया था पाँच फरवरी को और बैंक ऑफ बड़ौदा भी आ, का भी आया था, तो ये रिजल्ट यहाँ पे हमें दिया हुआ है। लेकिन हमें क्या करने का है, हमें नीचे चले जाने का, ये सब इंडिगो का है, श्री सीमेंट का है, हमें चले जाने का है नीचे। और जैसे ही हम नीचे चले जाते हैं तो यहाँ पर हमें दिया गया है रिजल्ट। यहाँ पर हमें क्या करने का है, रिजल्ट के ऊपर क्लिक करने का है। जैसे हम रिजल्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम चले जाएंगे नीचे।
तो गाइस यहाँ पर आप जैसे ही नीचे आते हो तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा अपकमिंग रिजल्ट, यानी कि अब कौन सा रिजल्ट आने वाला है। तो अगर रिजल्ट टुडे लिखा है, आज संडे है तो संडे के दिन किसी का रिजल्ट खास आता नहीं है, लेकिन इसके बाजू में लिखा है रिजल्ट टुमारो। अगर हम टुमारो की बात करें मंडे, तो ये सब कंपनी का देखिए कल रिजल्ट आने वाला है। इसमें से देख सकते हैं आप पहले नंबर पे सेवन सिक्स टेक्नोलॉजी का रिजल्ट है। इसमें देखिए प्राइस अभी करंट क्या है, एक्सपेक्टेड टाइम, यहाँ पर टाइम लिखा है, ये गाइस सबसे इम्पोर्टेंट है। ये कंपनी का रिजल्ट कितने बजे आने वाला है, 16 से 5 बजे के बीच, यानी कि मार्केट जब क्लोज होगा इसके बाद इनका रिजल्ट आएगा 4 से 5 बजे के बीच। यहाँ पर दूसरी भी बहुत सारी कंपनियाँ हैं, यहाँ पर अडवाणी होटल का है, इनका साढ़े तीन से साढ़े चार के बीच आने वाला है रिजल्ट। तो इस तरह से आप पहले से ही चेक कर सकते हो कि ये कंपनी का रिजल्ट कौन सी डेट को और कितने बजे आने वाला है, तो आप पहले से ही आप प्री प्लान रह, रह सकते हो। तो ये गाइज आपको सबसे पहले देख लेने का है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किसी अच्छी कंपनी का अगर रिजल्ट देखिए, यहाँ पर इंडियन बैंक का रिजल्ट आने वाला है। इनका टाइम हमें दिया गया है कौन सा, डेढ़ डेढ़ बजे से लेके साढ़े दो बजे के बीच इनका रिजल्ट आएगा। तो हमें पहले से ही रेडी रहने का है, डेढ़ बजे के पहले से ही उस स्टॉक पे नज़र हमें रखने का है और जैसे ही रिजल्ट आए हम इसमें एंट्री मारने का है। तो गाइज़ हम यहाँ पर समझ लेते हैं कि ये रिजल्ट हमें देखे कहाँ पर। तो आपको सिंपली करने का है, अपना गूगल ओपन करने के बाद आपको सिंपली टाइप कर देने का है B S C India dot com. जैसे ही B S C India type करोगे तो इस तरह का आपको इंटरफेस दिख जाएगा। इसमें जो फर्स्ट वाला पे, पेज आपको दिया हुआ है, फर्स्ट वाला लिंक बी एस सी, उसको ओपन कर लेने का है। जैसे ही आप ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का आपको बी एस सी की साइट पे लेके जाएगा। तो गाइस जैसे ही आप बी एस सी की साइट पे जाओगे इस तरह का कुछ इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। आपको क्या करने का है, राइट साइड में ऊपर की ओर थ्री डॉट दिख रहा है, इस पे जाने का है और इनको ये वाला डेस्कटॉप साइट में कर देने का है ताकि हमें अच्छे से दिखाई पड़े, क्योंकि क्योंकि ये हम मोबाइल में देख रहे हैं। अगर इस तरह का आपके सामने आ जाएगा, इसके बाद आपको क्या करने का है, यहाँ पर लोडिंग हो रहा है, कोई बात नहीं, यहाँ पर आप इनको बड़ा कर देते हैं हम। तो यहाँ पर मेनू लिखा हुआ आ रहा है, तो मेनू पे हमें क्लिक कर देने का है। इसके बाद इस तरह का बहुत सारे ऑप्शन हमें दिख जाएगा। इसमें क्या करने का है, First two three four five और सिक्स, सिक्स वाला ऑप्शन हमें दिखाई पड़ रहा है कॉरपोरेट्स। तो ये कॉरपोरेट्स पे हमें जाने का है। जैसे ही आप कॉरपोरेट्स पे जाओगे तो यहाँ पर आपको इस तरह का आइकॉन दिख जाएगा।
यहाँ पर आपको क्या करने का है, फर्स्ट जो आ रहा है कॉरपोरेट अनाउंसमेंट, इसमें जाने का है। राइट साइड में जाओगे तो एक आपको इस तरह का एरो दिख जाएगा जो कि बिल्कुल राइट साइड में है। इस पे, इस एरो पे हमें क्लिक करने का है। जैसे ही हम इस एरो पे क्लिक करेंगे हमको इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले क्या आता है सेगमेंट इक्विटी, इसमें हमें कुछ नहीं करने का, इसमें डेट सिलेक्ट कर देने का है। तो आज है सिक्स फरवरी और पिछले दिन कौन सी डेट थी, पाँच, तो पाँच तारीख का रिजल्ट आया था एसबीआई का। तो हम एसबीआई का ही देख लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर पाँच तारीख पे चले जाते हैं और यहाँ पर पाँच तारीख सिलेक्ट कर देते हैं और इसमें भी हम पाँच कर देते हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद हमें कैटेगरी, कैटेगरी में आप जाओगे जैसे ही तो यहाँ पर कैटेगरी में बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। इसमें लास्ट में आप देख सकते हो कोई रिजल्ट लिखा हुआ है, तो हमें क्लिक करने का है रिजल्ट के ऊपर। यहाँ पर सिक्योरिटी नाम दिया गया है, सिक्योरिटी में रिटी नाम्स में हमें टाइप कर देने का है एस बी आई बैंक। जैसे ही हम एस बी आई बैंक पे सॉरी बैंक पे क्लिक लिख कर हमें ये सबमिट करेंगे तो हमें इस तरह का पूछेगा कि आप इनको वैलिड कीजिए। वैलिड का मतलब होता है जो स्टॉक मार्केट में जिस नाम से वो चल रहा है उसी नाम से। तो हम क्या करेंगे, ये जो लास्ट वाला है उनको थोड़ा बैक कर देते हैं, हम इनको निकाल देते हैं तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। इन ये जो शेयर है वो एस बी इन से चल रहा है sharemarket में, तो यही टाइप करोगे हम तो ही आएगा, ठीक है। आप S B I bank type करोगे तो नहीं आएगा। तो ये फर्स्ट वाला है, इन पे हमें क्लिक कर देने का है। जैसे ही इन पे क्लिक करेंगे इसके बाद हम सबमिट करेंगे और सबमिट करेंगे तो इसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर लास्ट में हमें दिया गया है, थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ऑन क्वार्टरली फाइनेंशियल रिजल्ट, और यहाँ पर हमें रिजल्ट की पीडीएफ कॉपी दी गई है। इससे हम यहाँ से डाउनलोड करते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। और जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा तो इसमें ये पीडीएफ में ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो आप, आप यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इसके बाद हम यहाँ पर अच्छे से सबसे पहले जैसे ही company बीएसई की साइट पे रिजल्ट अपलोड करेगी वैसे ही आपको तुरंत दिखाई पड़ेगा। और आपको टाइम कहाँ से चेक कर लेगा ना करना है, मनी कंट्रोल की साइट पे मैंने आपको बता दिया है, वहाँ से टाइम आपको पहले देख लेने का है, डेट और टाइम। इसके बाद आपको यहाँ पर बीएसई की साइट पे उसी टाइम आपको एंट्री करने का है और देख लेने का है कि रिजल्ट कैसा आया क्या है। इसके बाद आपको इस शेयर में आप अपने हिसाब से ट्रेडिंग कर सकते हो। यहाँ पे सब नंबर दिया गए हैं, इस नंबर में हम नहीं जाते। गाइस आशा पर करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Bye bye for now.